जय हिंद साथियों। तो सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन के रिटर्न एग्जामिनेशन एक जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे, ये शायद आपको पता होगा। और फ्रेंड्स, आज इसके एडमिट कार्ड जारी होने वाले हैं। जैसा कि इसके नोटिफिकेशन में दिया गया था, आप लोगों को भी पता होगा कि 20 जून से इसके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। तो अभी तक तो जारी नहीं हुआ है, तो कब तक जारी हो सकता है, किस टाइम जारी हो सकता है, कैसे आपको डाउनलोड करना है, उसके बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। क्योंकि अभी इसका लिंक एक्टिव नहीं हुआ है, तो लिंक कब तक एक्टिव होगा, कैसे डाउनलोड करना है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। आगे का जो भी अपडेट होगा सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन से रिलेटेड, जो भी इसके एग्जाम का रिव्यू रहेगा, किस तरीके के क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं, और इसका अभी मॉक टेस्ट का लिंक भी आएगा, तो वो लिंक भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होगा। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाता है। जैसे ही लिंक एक्टिव होता है सबसे पहले आपको जानकारी Telegram Channel पर मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको डाउनलोड किस वेबसाइट पर करना होगा। तो देखिए, डाउनलोड इसी वेबसाइट पर करना होगा जिस वेबसाइट से आपने फॉर्म अप्लाई किया है, क्योंकि टीसीएस इसका एग्जाम कंडक्ट करा रहा है, तो टीसीएस की वेबसाइट से ही आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा, तो इसी वेबसाइट से आपको डाउनलोड करना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आएगा। अभी यहाँ पर लॉगिन क्लोज कर दिया गया है। जैसे ही एडमिट कार्ड जारी होगा तो ये लॉगिन का ऑप्शन ओपन होके आ जाएगा। और देखिए, सीआरपीएफ की वेबसाइट पर भी इसका डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर सीआरपीएफ की रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर भी इसका डायरेक्ट लिंक देखने को मिल जाएगा और हमारे Telegram Channel पर भी मिल जाएगा, किंतु वही लिंक मिलेगा जो अभी हमने बताया है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसका एडमिट कार्ड कब तक जारी होगा। तो देखिए, इसका एडमिट कार्ड आज शाम तक जारी हो जाएगा। मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि शाम तक जारी हो जाएगा, छः बजे के आसपास तक जारी हो जाएगा। अब देखिए, क्या डिले हो सकता है? जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल डिले हो सकता है। अगर आज नहीं आता है तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा। एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड नहीं होगा, एग्ज़ाम आपके एक जुलाई से ही स्टार्ट होंगे। एडमिट कार्ड आने में थोड़ा सा डिले हो सकता है, ऐसा सीआरपीएफ एचसीएम के एग्ज़ाम में भी देखा गया था, उसमें दो से तीन दिन का डिले हुआ था, किंतु मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आज आ ही जाए। तो आप ये मान के चलिए कि आज आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। अगर आज आपके एडमिट कार्ड जारी नहीं होते हैं शाम तक, तो आप ये मान के चलिए कि एक से दो दिन का डिले भी हो सकता है, किंतु मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है, 90% चांस है कि आज ही आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। तो आप लोग शाम तक वेट कीजिए, एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल जाएगा। और एडमिट कार्ड जो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा वो इसकी वेबसाइट से डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि कैसे आपको डाउनलोड करना है। तो शाम को छः बजे से पहले आपका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। आज ही एडमिट कार्ड जारी होगा। आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन का टाइम आपके पास बचा है। आप लोग मॉक टेस्ट लगाइए और देखिए मॉक टेस्ट में आपके कितने नंबर आ रहे हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए, बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।